Hello friends and welcome back to your own channel आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आई हूँ वो है part 9 और जो series मैंने शुरू किये इस channel पे boost your vocabulary series उसका ये 9th part है अगर आपने पिछले parts नहीं देखे हैं तो आप channel की playlist में जाके उसको देख सकते हैं आदावाइस मैं उसका playlist का link description में भी देदूंगी तो आप वहाँ से देख सकते हैं बहुत ही helpful रही है students के लिए और काफी पसंद भी आई है बच्चों को ये जो particular paragraph है ये है effective planning for exams तो students के लिए तो ये paragraph बहुत important होने वाला है एक तो वो सिखेंगे 25 new words जो highlighted words है वो 25 plus है उसके लावा में एक एक word का meaning भी बताऊंगे आपको detail में तो एक तो आपकी vocabulary enhance होगी उसके अलावा जो ये content लिखा गया है कि किस तरीके से हमको अच्छ तरीके से plan करना चाहिए exams के लिए उस topic के ओपर भी आपकी जानकारी बढ़ेगी तो आईए शुरू करते हैं 9th part effective planning for exams effective means प्रभावशाली धंग से और planning योजना बनाना for exams, exams के लिए तो एक बहुती प्रभावशाली तरीके से जब हम planning करते हैं exams के लिए वो कैसी होनी चाहिए वो हम सीखेंगे planning effectively for studies in preparation for examinations is a crucial strategy for academic success academic success planning effectively तो असरदार तरीके से या प्रभावशाली तरीके से planning करना, योजना बनाना for studies, पढ़ाई के लिए in preparation for examinations परिक्षाओं के लिए तैयारी करने के लिए और इसमें आप preparation की spelling देख लीजे क्योंकि prepare में तो आता है पी आरी, पी आर ए ठीके, जब preparation लिखेंगे तो ए हट जाएगा और यहाँ पे आएगा preparation, तो आप spellings पे भी ध्यान दो साथ साथ इसलिए हम जब reading करते हैं तो spellings पे भी minutely हम ध्यान देते हैं तो जो मैं बता रही हो, वो भी आप ध्यान से important और strategy is again planning या action जो हम goal achieve करने के लिए planning करते हैं strategy जो हम plan बनाते हैं कोई भी goal हासिल करने के लिए या achieve करने के लिए for academic success यहाँ पे हमारा goal क्या है? academic success शिक्षा की field में सफलता हासिल करने sentence का meaning समझते हैं planning effectively for studies in preparation for examinations परिक्षाओं के लिए तयारी करने के लिए प्रभावशाली ढंक से planning करना या योजना बनाना है एक crucial strategy for academic success अगर आपको पढ़ाई से related कोई भी जगे में सफलता प्राप्त करनी हैं तो ये बहुत ही important है जरूरी है ये वाली strategy बनाना इस तरीके की planning करना effective that means प्रभावशाली तरीके से planning करना अपनी पढ़ाई के लिए ये बहुत जरूरी है अगर आपको किसी भी field में success प्राप्त करना है यहाँ पे हम बात करें शिक्षा से संबंदित to begin it's essential to create a detailed study schedule that covers all the material to be reviewed to begin अब शुरूरात से बात करते हैं it is essential तो ये है contracted form अगर खोल के लिखेंगे तो बोलेंगे it is essential जरूरी completely necessary बहुत जरूरी to create a detailed study schedule बनाना create बनाना एक detail विस्तरित रूप से detail तरीके से study का कारेकरम बनाना पढ़ाई का अपना कारेकरम बनाना that covers all the material to be reviewed जो की cover करें हमारे सारा का सारा जितना भी material required है जो हमको फिर से जिसके उपर review करना है review का मतलब होता है फिर से विचार करना जैसे कि हमको फिर से देखनी है वो वाली चीज़ें वो topics देखने है वो subjects देखने है तो review जितना भी material हमको फिर से view करना है या विचार करना है जिसके उपर तो उसको बोलते है review फिर से review करना है विचार करना है examine करना है, उसके लिए फिर detail में अपना study का कारेकरम बनाना To begin, it's essential to create a detailed study schedule that covers all the material to be reviewed, तो जो भी हमको review करने के जुरत है, पहले हम उसकी अच्छे तरीके से planning करेंगे और detail में एक कारेकरम बनाएंगे उसके लिए Next step है, break the study sessions into manageable chunks अब दीखे, जो भी हमने अपना planning करके, detail schedule तो बना दिया, अब उस schedule को भी हमको क्या करना है, break the study sessions into manageable chunks, chunks तो हो गए टुकड़े या part, और manageable हो गया, जो हम manage करें जो manage किये जा सके जो पूरे किये जा सके तो जो study schedule है, उसमें भी जो हमारे sessions होंगे, जैसे हम लगातार 24 खंटे तो पढ़ने सकते तो जो भी हम study, जब पढ़ने के लिए बैठेंगे, तो उसको भी break करना है, अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग parts में जो की हम अराम से पूरे भी कर सके, तो manageable, अब देखें, यहाँ पर है, manage word है, उसमें लग गया, यह suffix, A, B, L, E able, तो हम इसमें E को हटाएंगे नहीं, क्योंकि manage पूरा word है उसमें सिरफ एक suffix लगा है तो manageable, जो पूरे किये जा सके, तो क्या बोला है, break the study sessions into manageable chunks, यह आपको पता लगया, and allocate specific time slots for each subject or topic, अब आपने अलग अलग भागों में बांट लिया, कि मैं इतने से इतने बज़े तक पढ़ूंगा, यह topic, तो allocate भी करना है बांटना है, allocate बांटना specific time slot, जैसे कि आपने बना दिया, सुबह 2 घंटे फिर break, फिर 2 घंटे तो जो यह time slots बना रहे हो आप उसके specific बना रहे हो, detail या exact कि इस time पर मुझे यह करना है, तो वही करना है, तो specific time slots बनाने, exact time slots और time slots हो गए, निर्धारिद समय, each subject हर subject के लिए, या topic के लिए, तो आपको क्या करना है break the study sessions into manageable chunks, and allocate specific time slots, for each subject or topic, तो जो भी आपको topic पढ़ना है, जो भी subject पढ़ना है, उसको आपको time slots देने है, सुबह पढ़ूंगा afternoon में पढ़ूंगा, evening में पढ़ूंगा यह इस तरीके से आपको time slots बनाने है बांटना है आपको अपना पढ़ाई का material पूरे दिन की study schedule में, अब next भी बहुत important चीज जो आती है वो है, prioritize the most challenging or unfamiliar subjects early in your study plan, prioritize का मतलब होता है कि importance के हिसाब से, sequence में लगाना चीजों को, most important जो चीज है वो सबसे पहले करना, फिर उससे कम important, फिर उससे कम important, और last में नंबर आएगा जो की least important है तो आपको prioritize करना है most challenging or unfamiliar subject, जो सबसे आपको difficult लगता है, मुश्किल लगता है challenging, चुनोती पूर्ण लगता है या तो unfamiliar subject या जो विशे आपको थोड़े से अंजाने से लगते हैं, that you do not know well, अब अंजाने का मतलब ये नहीं है कि साल भर कुछ पढ़ा नहीं, क्योंकि हम तो यहाँ पर exam की बात कर रहें कि exam में हमको सही से कैसे planning करनी है तो आपको पूरे session में जो भी subjects थोड़े से मुश्किल लगे, unfamiliar से लगे, that you don't know well उनको आपको पहले पढ़ाई करनी है तो वो वाले subjects early in your study plan, study plan में उनको पहले रखना है to ensure adequate time for comprehension किस चीज के लिए कि सुनिश्चित करने के लिए ensure सुनिश्चित करनी के लिए adequate time कि आपको परियाप्त समय मिले, adequate परियाप्त, enough time मिल जाए for comprehension कि आप उनको धंग से समझ जाओ, जो भी difficult है, सबसे difficult है उसको आप time लो और उसको धंग से समझ जाओ comprehension समझ जाओ and practice, और उसके लिए आपको practice के लिए भी time मिले तो यहाँ है कि prioritize the most challenging or unfamiliar subjects early in your study plan to ensure adequate time for comprehension and practice, ताकि आपको वो वाला subject या वो वाला topic समझने में और practice करने में उसको लिख लिख के या पढ़के, जैसे भी practice करने है उसमें आपको पर्याप समय तो मिल जाए इसलिए सबसे difficult वाला सबसे पहले करना है अब है additionally, इसके अलावा set clear achievable goals for each study session इसके अलावा आपको set करने है अपने लिए बिलकुल सबस्ट रूप से जो achieve किये जा सके goals तो इस तरीके नहीं है कि बहुत सारा material इखटे ले लिया कि मैं इन दो घंटों में इतना सारा material करूंगा यूँकि हर एक student अलग-अलग होता है और हम सब को पता होता है हम में कितनी capability है, कितनी शमता है तो हमको क्या करना है पहले जो भी हम अपने goal set करेंगे वो ऐसे करें जो achieve किये जा सके achievable, दोस विचार achievable जो हासिल किये जा सके for each study session हर एक जो study session हमने बनाया है चैस सुबे का, afternoon का, evening का हर study session में हम वैसे goal set मनाएंगे अपने लिए जो कि हम पूरे भी कर सके whether it's completing a specific number of practice questions चाहे वो weather ये वाला जो weather है व, h, e, t, h, e, r इसका मतलब होता है चाहे ये एक conjunction है जो दो sentences को आपस में जोडती है और एक होता है w, e, a, t, h, e, r weather वो है मौसम तो चाहे, it's completing a specific number of practice questions चाहे वो हो कि हमको कुछ इतने number of practice questions इतने questions करने है तो हमने जैसे बोल दिया कि चलो हमको 50 questions करने है तो चाहे वो हो या तो हमको finishing a chapter या हमको पूरा का पूरा chapter finish करना हो उस time slot में तो हमको पता होना चाहिए क्योंकि हमने अपना schedule बनाया है कि हमको इतने से इतने वक्त में इतना खतम करना है तो यह है set clear तो हमारे जो goals है वो clear होने चाहिए पहले हमको पता होना चाहिए कि हमने इतना target achieve करना है तो additionally set clear achievable goals for each study session whether it's completing a specific number of practice questions or finishing a chapter students अपने आपको जानते हैं उनका क्या कितनी शमता है उसके हिसाब से वो लोग यह planning कर सकते हैं अब है regularly review your progress अब यह भी बहुत जरूरी है कि regularly नियमित रूप से आप अपने progress कितना आप आगे बढ़े हैं उसको review करें और review का मतलब पहले भी हमने बताया था कि पुनर विचार करें इसको उपर फिर से विचार करें see if any change is required कि जब हम review करेंगे तो हमको पता लगेगा कि इतना तो मैं आराम से समझ किया लिकिन यह वाला जो है यह फिर time ले रहा है मुझे समझ नहीं आ रहा तो review करो अपनी progress को कितने topics में आपकी progress हो गई आगे कितने topics में जो अभी भी फिर से आपको पढ़ने पढ़ेंगे review your progress and adjust your schedule as needed तो इसलिए review करने के बाद क्या होगा कि आप adjust कर सकते हो adjust means to change slightly थोड़ा बहुत उपर नीचे या changes ला सकते हो बदलाव ला सकते हो अपने schedule में as needed जैसी आपको जरूरत हो तो यहां पे देखिए regularly review your progress regularly करनी है यह and adjust your schedule as needed इसमें कोई कराब बात नहीं है कि अगर कुछ topic अभी भी समझ नहीं आया उसको दुबारा से पढ़ने के लिए और time देना है तो वो आप कर सकते हो अगर आपने review किया तो ऐसी बिना review किया आगे बढ़ते रहे तो पुराना भी भूल जाओगे don't forget to include short breaks to recharge your mind अब यह भी बहुत जरूरी है कि भूलना नहीं है मत भूलिये include करना शामिल करना छोटे छोटे breaks short breaks छोटे छोटे breaks to recharge your mind अपने दिमाग को तरो ताजा करने के लिए recharge करने के लिए during study sessions जो भी आपने अपने लिए पढ़ाई के sessions बनाए है उसमें छोटे छोटे breaks ले सकते हो 10-15 मिनट के लेकिन उसमें mobile से दूर रहना technology से दूर रहना है छोटे break चाहे आप balcony में खड़े हो जाओ चाहे थोड़ी दिर fresh air में चले जाओ या बाते करनो family member से भाई बेहन से छोटे घर में किसी से भी बाते कर लो तो लेकिन इसमें technology या फिर mobile और TV से तो दूर रहना है तो छोटे 10-15 मिनट के break लेना है उससे आपका mind जो है तरो ताजा हो जाएगा नेक्स्ट है lastly और यह last एक point जो ध्यान रटना है वो है avoid last minute cramming आपको दूर रहना है avoid करना है दूर रहना है last minute cramming cramming का मतलब होता है कि रट्टा मारना ठूस ठूस के अपने दिमाग में चीज़ों को भरना तो वो जो last minute में जो जब समय कम रह जाता है और कम टाइम में आप अपने दिमाग में बहुत सारी चीज़ें भरने ही कोशिश करते हो उससे बचना है ठीक है by starting your preparations well in advance और वो कैसे बचोगे जब आप start करोगे शुरू करोगे अपनी तयारी करना well in advance exam से काफी समय पहले से planning शुरू कर देनी है कि मैं किस तरीके से अपनी exams के लिए तयारी करूँगा तो ये आपको advance में planning कर लेनी है और वो भी well in advance अभी time पर allowing for thorough revision allowing ताकि आपको time मिल सके इसको बोलेंगे thorough thorough नहीं बोलेंगे thorough thorough revision thorough means complete या पूरा revise कर सको अब जब पूरा आप एक बार पढ़ लोगे धंग से उसके बाद उसको जो आपके difficult concepts है जो समझ नहीं आए आपको review के वक्त पता लगा कि मेरे को ये वाली चीज़ समझ नहीं आए तो उसको दुवारा पढ़ना है फिर last में आपको time मिल सके revision करने का भी इसलिए advance में अच्छी से planning करनी है ताकि आपको revision का भी पूरा time मिल सके and reducing stress इसलिए तनाव भी इससे कम होगा as the examination approaches जब हमारी परिक्षाए नजदीक आएंगी approach नजदीक आना यहां से फिर से पढ़ते हैं lastly, avoid last minute cramming by starting your preparations well in advance allowing for thorough revision and reducing stress as the examination approaches अब जब आपके exam नजदीक आजएंगे तो आपको बिल्कुल भी तनावनी होगा क्योंकि आपने तो पहले से planning कर लिए है आपने पढ़ाई भी धंग से की है revise भी किया है effective planning ensures that you cover all necessary material तो अकर असरदार धंग से आप planning कर लेते हो तो ये सुनिश्चित करता है ensures सुनिश्चित करता है that you cover all necessary material कि आप cover कर ही लोगे सारे जरूरत वाले material जो भी जरूरी है वो भी material कोई भी topic जो भी जरूरी है वो आप अच्छे धंग से cover कर लोगे तो इसलिए planning करना और planning कोई ऐसी वैसी planning नहीं जो आप बीच में आधे में छोड़ दोगे effective तरीके से असरदार तरीके से जो आपको लगता है कि मैं पूरी कर भी सकूँ उस तरीके से planning करनी है तो cover all the necessary material retain information और retain का मतलब है अपने दिमाग में बनाए रखना जो भी आपने पढ़ा है जितनी revision किया है तो वो अपने दिमाग में रखना क्योंकि last minute cramming अगर होगी दिमाग बहुत भर जाएगा तो आप confused हो जाओगे इसलिए time पे आपने revision करना शुरू कर दिया तो retain भी कर पाओगे उस जानकारी को retain means अपने बनाए रखना यहाँ पे retain का मतलब है कि जो भी पढ़ाई करी है जो भी जानकारी मिली है आपको उसको बनाए रखना अपने मन में दिमाग में and perform your best during examination और perform प्रदर्शन करना your best अपना सर्वश रेष्ट जितना हो सकता है उतना best during examination परिक्षाओं के समय में तो यह जो टॉपिक था इसने आपको जानकारी दी कि आपको किस तरीके से exams के लिए effective तरीके से planning करनी है तो आपको बहुत अच्छी vocabulary इसमें सीखने को मिली है साथ ही जो टॉपिक से related जानकारी मिली है वो तो बहुत ही important है तो I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और जरूर आपने कुछ ना कुछ सीखा होगा friends आपको ये वीडियो पसंद आया है तो please अपने friends के साथ family members के साथ जिसको भी जरुवत है एपके topics की उनके साथ इसको share कीजिए वीडियो को like जरूर करना और जो channel पे नए है please subscribe to the channel channel का हिस्सा बनिये और मुझे भी support कीजिए thank you everybody for watching see you next time